Hello everyone, I am Arpita Hazra, your paper 1 teacher, and first of all, Happy New Year. Happy New Year to all of you. I wish आपका नया साल बहुत अच्छे से जाए। नया साल ह्यूज मोटिवेशन लेके चलिए शुरू करते हैं हमारा नेट जेआरएफ का जर्नी। जैसे आप लोग देख पा रहे हैं यहाँ पर UGC NET Paper-1 लिखा है। तो यूजीसी नेट में दो पेपर होता है, पेपर 1 ए और एक होता है पेपर 2। पेपर 1 जो मैं आपको पढ़ाने वाली हूँ, पेपर 1 में 50 क्वेश्चंस होता है और 50 क्वेश्चन कहाँ से आता है ये चीज़ हमको जानने के लिए पेपर 1 का सिलेबस जानना बहुत ज़रूरी है। तो हाँ, ज़रूरी होगा ना, कहाँ से क्वेश्चन आता है, हमको क्या पढ़ना है, सब कुछ तो सिलेबस जान के पता चलेगा। तो सबसे पहले आप लोगों को अपना जो सिलेबस है उसको जानना बहुत ज़रूरी है। पेपर 1 में 50 क्वेश्चंस होता है और पेपर 2 में 100 क्वेश्चन होता है। और ये 50 क्वेश्चंस क्या एक ही चैप्टर से आता है, मतलब क्या है सब्जेक्ट में, इस पेपर 1 में क्या है, मतलब एक ही जैसे क्वेश्चन है या डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चन आता है, डिफरेंट डिफरेंट यूनिट्स होता है। I know बहुत सारे क्वेश्चन है आपके मन में, तो चलिए एक एक करके क्लियर हो जाते हैं। ये जो 50 क्वेश्चन आता है ना, ये 10 यूनिट से आता है। 10 यूनिट से 50 क्वेश्चंस आते हैं। चलिए जानते हैं वो 10 यूनिट्स क्या है। उससे पहले आप मेरे बारे में थोड़ा जान लो। मैं Arpita Hazra, I did my master's in rural management, then I have cleared my NET in social work in November 2020, and right now I'm p- pursuing my MA in sociology from IGNOU, and I have some experiences in, uh, working in NGOs. And this is my email ID and this is the channel's email ID. अगर आपके पा-, आपके पास कोई भी क्वेरी हो या फिर आप हमारा कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं तो प्लीज़ मतलब बेझिझक आप इस ईमेल आईडी में मेल कर सकते हैं और इस Telegram Channel को भी ज्वाइन कर सकते हैं, जहां आपको हमारे कोर्स के बारे में, क्लासेस के बारे में, सब सारे, सारे चीज़ के बारे में सब कुछ पता चल जाएगा। Let's see what is our course. The course, the course is, uh, new batch will be started, uh, in January 2022. और टारगेट क्या है हमारा? टारगेट है जून 2022 एग्ज़ाम।
पेपर वन जैसे हम लोग क्या क्या पढ़ाने वाले हैं आपको। पेपर वन मैं पढ़ाने वाली हूँ आप लोगों को यूजीसी नेट के लिए, और पेपर टू social work वो C.P. Yadav सर पढ़ाने वाले हैं, जो उनकी क्लासेस आप देख पा रहे हो, ऊपर एक लोगो भी है C.P. Yadav classes. And women studies भी एक मैम पढ़ाने वाले हैं जो अपने आप को बहुत जल्दी आपके सामने इंट्रोड्यूस कर देंगे। अगर कुछ भी क्वेरी हो तो इस नंबर पे आप लोग कांटेक्ट कर लीजिएगा। तो चलिए जानते हैं, जैसे मैंने आपको बोला है कि 50 क्वेश्चंस होते हैं और 50 क्वेश्चंस आते हैं 10 यूनिट्स से। सो 10 यूनिट्स क्या है, 10 यूनिट्स में क्या क्या चीज़ है, क्या क्या सीखने मिलेगा आपको इस 10 यूनिट्स में। यूनिट वन में होता है टीचिंग एप्टीट्यूड और इसका ये सिलेबस है। हाँ, मैं आपको सिलेबस पूरा डिटेल से बता दूंगी। इससे पहले आप क्या क्या चीज़ है ये हेडलाइन तो देख लो। इसके बाद में है रिसर्च एप्टीट्यूड, बहुत इम्पॉर्टेंट है, अभी से बोल रही हूँ, पेपर वन के लिए भी है, पेपर टू के लिए भी है। नेक्स्ट क्या है, कॉम्प्रिहेंशन, ये रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन है, लिखा दिया जाएगा, उसी से क्वेश्चन आएगा, बस सिर्फ समझना है उस पैसेज को और आंसर कर देना है, इधर टेंशन मत लो, ये बहुत इजी होगा। उसके बाद कम्युनिकेशन, ये कम्युनिकेशन तो आपको हर चीज़ में ज़रूरत होता है। मतलब अभी आप हाँ, यूनिवर्सिटी में हो तो आपको सर बोलते ही रहते हैं चलो आज ये प्रेजेंटेशन दे दो, उधर जाओ फील्ड में जाके फील्ड में जाके बात कर लो, या फिर आप ऑफिस में अगर काम कर रहे हो तो आपके बॉस बोलते रहते हैं जाओ ये इधर एक काम करके आओ, ये प्रोग्राम ऑर्गेनाइज करो। तो कम्युनिकेशन स्ट्रांग होना चाहिए ना। उसके बाद क्या है, मैथमेटिकल रीजनिंग एंड एप्टीट्यूड जो है यूनिट फाइव। एंड यूनिट सिक्स में क्या है, यूनिट सिक्स में है लॉजिकल रीजनिंग। ये ना बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ऐसे ऐसे टर्म से आप मिलने वाले हो ना, तब बोलोगे, याद रखोगे कि पहले ही बोल दिया था मैंने, बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रख लो। उसके बाद डेटा इंटरप्रिटेशन, इसमें आपको मैथ सॉल्व करना है और कुछ ज़्यादा कुछ नहीं। उसके बाद जो यूनिट एट है उसमें क्या है, इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी। कुछ छोटे छोटे टर्म्स दिया जाएगा, उस टर्म के बेसिस पे यहाँ पर क्वेश्चन आ जाया करेंगे। तो ज़्यादा थोड़ा रटोगे इससे और थोड़ा समझ लोगे तो हो जाएगा। और ये जो चैप्टर है यूनिट नाइन जो है पीपल डेवलपमेंट एंड एनवायरनमेंट, सबसे बड़ा यूनिट यही है, बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं और इस इसके बाद हम लोग इस यूनिट को बहुत अच्छे से डिस्कस कर लेंगे।
और लास्ट यूनिट है जो हायर एजुकेशन है, जो हमारे ancient education, post independence education या न्यू जब अभी जो ऑनलाइन टीचिंग है सब कुछ इसमें आ जाएंगे। और इसके साथ साथ पॉलिसीज, गवर्नेंस एंड एडमिनिस्ट्रेशन का भी कुछ क्वेश्चन आते हैं। चलिए हम फिर से यूनिट वन से डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं। यस, ये है हमारा यूनिट वन जो है हमारा टीचिंग एप्टीट्यूड के सिलेबस। इसमें क्या है? इसमें कंसेप्ट जानना पड़ेगा टीचिंग का, ऑब्जेक्टिव क्या है टीचिंग का, लेवल्स ऑफ टीचिंग क्या है, memory level, understanding level, reflective level, जो नेक्स्ट क्लास में आपको पता चल चल जाएगा क्योंकि नेक्स्ट क्लास इसी के बेसिस पे ही होगा I guess. Characteristics and basic requirements for teaching, मतलब अगर आपको पढ़ाना है तो उसके लिए भी तो कुछ चीज़ों की ज़रूरत है ना, कैसे पढ़ाए, कहाँ पढ़ाए, किन को पढ़ाए, ये सारे चीज़ तो आ ही जाते हैं ना। उसके बाद आता है लर्नर्स कैरेक्टरिस्टिक्स। सोचो आप पढ़ाने वाले हो कहीं पर जाके और आपको पता नहीं है आपको किसको पढ़ाना है। मतलब अगर आपको प्राइमरी स्कूल में पढ़ाना है तो क्या आप ये मतलब प्रोजेक्ट वर्क ये सब कुछ सोच के जा सकते हो, या फिर आप डिसर्टेशन दोगे ये सब कुछ सोच के तो नहीं जा सकते हो ना। तो लर्नर्स की कैरेक्टरिस्टिक्स भी इम्पोर्टेंट है क्योंकि सोचो कभी एडोलेशन लर्नर को आप पढ़ाते हो, कभी एडल्ट लर्नर को आप पढ़ाते हो, तो जब उन लोगों को पढ़ाते हो तब उनका academic, social, emotional, cognitive and individual difference सब कुछ तो आपको याद रखना पड़ेगा ना कि हर स्टूडेंट एक ही जैसा नहीं होता है, तो सबको पढ़ाने के स्टाइल भी एक नहीं होगा, अलग अलग स्टाइल में आपको पढ़ाना पड़ेगा, उनका इंटेलिजेंस, उनका सोशल इकोनॉमिक बैकग्राउंड भी समझना पड़ेगा कभी कभी। ये सब कुछ तो लर्नर के कैरेक्टरिस्टिक्स भी बहुत इंपॉर्टेंट है टीचिंग के लिए। जैसे टीचिंग कै कि, किसको पढ़ाए ये बहुत इम्पोर्टेंट ना, कि चलो पढ़ाने चले जाते हैं ऐसा तो नहीं है ना, किसको पढ़ाएंगे ये जान के उसके बाद वैसे प्रिपरेशन लेके पढ़ाने जाएंगे। Factors affecting teaching related to teacher. So आप सोचो, मतलब मैं आपको पढ़ाने जाती हूँ तो कैसे मैं पढ़ाऊँगी आपको, उससे बैकग्राउंड में भी तो बहुत सारा काम होता है ना। जैसे मुझे जानना पड़ेगा ये लर्नर कैसे है, मेरा जो लर्नर्स है वो कैसे है। मतलब अगर बड़े बड़े बच्चे हैं तो उनको एक तरह से पढ़ाएंगे, छोटे बच्चे हैं तो उनको दूसरे तरह से पढ़ाएंगे। सपोर्ट मटेरियल, क्या क्या सपोर्ट मटेरियल लेके जाए कि वो लोग अच्छे से समझ पाए। इंस्ट्रक्शनल फैसिलिटीज़, कौन से कौन से इंस्ट्रक्शन दे दे सके उन लोगों को। Learning environment and institution, institution भी बहुत इम्पॉर्टेंट है क्योंकि देखो कहाँ पढ़ा रहे हो ये, ये तो इम्पोर्टेंट है ना कि हर जगह में हर टाइप का पढ़ाई तो नहीं होता है ना, कि बहुत सारे बैरियर्स भी इसमें होता है कि हर जगह जाके हर चीज़ नहीं बोल सकते हो। जैसे आप किसी रिलीजियस इंस्टीट्यूशन में जाके अगर आप सेकुलरिज्म के बाद ज़्यादा बोलने <laughs> जाओगे तो तब दिक्कत हो जाते हैं ना ये सारी चीज़। सो इंस्टीट्यूशन भी मतलब इंस्टीट्यूशन भी बहुत मैटर करने लगता है। Methods of teaching in institution of higher learning, क्या क्या मेथड होता है? Teacher centred, learner centred, teacher centre, learner centre method, offline, online. उसके साथ साथ जो ऑनलाइन मेथड अभी आया है जैसे स्वयं है, स्वयं प्रभा है, मुक्स है, ये सारे चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे स्वयं, स्वयं प्रभा एंड मुक्स, इससे क्वेश्चन आ ही जाता है, हर साल आते हैं। Teaching support system, traditional, modern and ICT based. देखो टीचिंग सपोर्ट सिस्टम पहले भी होता था, अभी भी होता है, पर उसका टाइप थोड़ा चेंज हो गया है, है ना। पहले ऐसे सिर्फ ब्लैक बोर्ड में चौक के साथ ही लिख के हम लोग इसी को ही सपोर्ट सिस्टम बना के आगे बढ़ते थे, पर अभी क्या होता है ना, हम प्रोजेक्ट का प्रोजेक्टर भी यूज़ कर लेते हैं, स्मार्ट बोर्ड के थ्रू भी पढ़ा लेते हैं। Evaluation system, elements and type of evaluation, evaluation in choice based credit system in higher education and computer based testing, innovation and evaluation system. ये सब चीज़ है आपकी यूनिट 1 टीचिंग एप्टीट्यूड के syllabus. Let's see what we have in unit 2। इसमें है रिसर्च, रिसर्च एप्टीट्यूड। ये आ, मुझे लगता है इस यूनिट को आपको सबसे ज़्यादा पढ़ना चाहिए। क्यों? अभी पूछो क्यों? क्योंकि देखो आपको रिसर्च करना है, इसके बाद अगर आप पीएचडी करते हो, उसके साथ साथ अगर आप SOCIAL WORK की, की कैंडिडेट हो तो आपका जो यूनिट 5 होता है SOCIAL WORK में वो भी है रिसर्च बेस्ड। तो अगर आप इस यूनिट को अच्छे से पढ़ते हो तो सिर्फ आप पेपर, पेपर 1 की यूनिट 2 ही कंप्लीट नहीं कर रहे हो, आप आपका पेपर 2 का यूनिट 5 भी कंप्लीट कर रहे हो। तो इसमें हमको क्या पढ़ना है? रिसर्च रिलेटेड, रिसर्च का meaning, type, characteristics, positivism, post positivism approach, approach to research. इससे बहुत क्वेश्चन आता है, अभी से मार्क कर लो, positivism and post positivism. Methods of research, experimental, descriptive, हिस्टोरिकल, उसके साथ साथ क्वालिटेटिव एंड क्वांटिटेटिव मेथड्स भी होते हैं। क्वालिटेटिव ये सारे जो है ना, experimental, descriptive, historical, this all are quantitative methods. इसके साथ क्वालिटेटिव होता है, क्वालिटेटिव मेथड भी है जो हम आगे जाके पढ़ते रहेंगे। एंड उसके साथ साथ स्टेप्स ऑफ रिसर्च, रिसर्च का क्या क्या स्टेप होता है, जैसे मतलब पहले आपको एक प्रॉब्लम आइडेंटिफाई करना है, उसके बाद उसका उसको लेके लिटरेचर रिव्यू करना है, उसके बाद हाइपोथेसिस बिल्ड करना है, हाइपोथेसिस बिल्ड करने के बाद आपको रिसर्च डिज़ाइन बनाना है, रिसर्च डिज़ाइन के बाद आपको सैंपल कलेक्ट करना है, सैंपल सिलेक्ट करना है, सो उसके बाद सैंपल सिलेक्ट करने के बाद सैंपल सिलेक्ट सैंपल सिलेक्ट करने के बाद आपको डेटा कलेक्ट करना है, उसके बाद डेटा एनालिसिस करना है, इंटरप्रिटेशन करना है, उसके बाद कंक्लूजन करना है। तो कुछ स्टेप बाय स्टेप रिसर्च होता है, है ना। उसके बाद आपको thesis writing and article writing भी करना होता है कि आपको, आप जैसे आप अगर नेट के बाद आप पीएचडी करते हो तो आपको तो थीसिस लिखना ही पड़ेगा, उसके बिना तो आपका पीएचडी नहीं हो सकता है ना। तो उसका फॉर्मेट कैसा होता है, उसका फॉर्मेट कैसे होता है, स्टाइल ऑफ रेफरेंसेस, बहुत सारे स्टाइल है रेफरेंस का। जैसे आप सोशल साइंस का हो तो आपका एक स्टाइल होगा, एपीए स्टाइल यूज़ कर सकते हो। अगर आप ह्यूमनिस्ट ह्यूमैनिटीज़ का हो तो दूसरा करोगे, अगर आप इंजीनियरिंग का हो तो आ, दूसरे तरीके से आप रेफरेंस करोगे। रेफरेंसिंग भी स्टाइल भी अलग अलग होते हैं। Application of ICT in research and research ethics. आप देखो एप्लीकेशन ऑफ आईसीटी, रिसर्च में आईसीटी का एप्लीकेशन आप हर जगह में कर सकते हो, पर कुछ जगह होता है ना जब आईसीटी का एप्लीकेशन बहुत अच्छा होता है। जैसे देखो आप अभी कोविड का टाइम में अगर आपको डेट किसी चीज़ पे रिसर्च करना है और आप घर से नहीं जा सकते हो, तो आप रिसर्च करना है तो कैसे कर सकते हो, आप सेकेंडरी डेटा ऑनलाइन से कलेक्ट कर सकते हो और ऑनलाइन से कलेक्ट करके आप उस उसको लेके आप रिसर्च कर सकते हो। तो यहाँ पे आईसीटी का इम्पोर्टेंस आप समझ पा रहे हो ना। उसके बाद आता है जो रिसर्च एथिक्स, ये इसको गांठ बांध लो कि रिसर्च एथिक्स में क्वेश्चन आता है, रिसर्च एथिक्स से क्वेश्चन आएगा ही, क्योंकि देखो रिसर्च करना सिर्फ तो ये नहीं है कि आप किसी टॉपिक में कुछ डेटा कलेक्ट करके लिख के दे देते हो तो आपका रिसर्च कंप्लीट होना हो गया है। नहीं, आपको एक एथिक्स फॉलो करना है। एथिक्स में क्या क्या आएगा कि आप डेटा चोरी नहीं कर सकते हैं, डेटा चोरी नहीं कर सकते हैं। अगर कहीं से डेटा लेते हो तो जहाँ से लिए हो उसका मेंशन करना पड़ेगा आपको, है ना। आपका, आप जो टूल्स यूज़ कर रहे हो रिसर्च में, उससे कोई छेड़छाड़ नहीं कर सकते हो। अगर खुद आप बनाएं कुछ चीज़, आप बना रहे हो, जैसे आप कुछ किसी चीज़ में काम कर रहे हो, आप, आप किसी बेस्ट फ्रेंड या किसी के रेफर नाम उसमें नहीं दे सकते हो। अगर आपने काम किया है तो सिर्फ आप ही के नाम से ही होगा, किसी और के नाम से नहीं हो सकता है, है ना। तो ये सारे एथिक्स आपको याद रखना है। Let's see what we have in unit 3। Unit 3 is comprehension. Comprehension बहुत ही इजी है, कि क्यों, क्यों इजी है और ये बहुत सारे समय में टफ भी हो जाते हैं। तो क्या है ना, कॉम्प्रिहेंशन में क्या होता है कि एक पैसेज, एक पैसेज आपको दिया जाता है, उस पैसेज से आप क्या करोगे, क्वेश्चन दिया जाता है कि सोचो एक बड़ा सा पैसेज, एक बड़ा सा पैसेज आपको इतना पैसेज पढ़ने के लिए दिया गया है। अभी क्या है ना, इस पैसेज के में जो इन्फॉर्मेशन आपको दिया गया है उस इन्फॉर्मेशन के बेसिस में आपको 5 क्वेश्चन दिया जाएगा, है ना। तो क्या करना है आपको, पहले ये पैसेज पढ़ना है, उसके बाद ये क्वेश्चन सॉल्व करना है। पर मैं बोलूँगी पहले ना आप क्वेश्चन देख लो कि क्या क्वेश्चन है, उसके हिसाब से आप पढ़ो, है ना। पहले आप क्वेश्चन देख लो, उसके बाद रीड करो। इससे क्या होता है ना, क्वेश्चन दिमाग में होता है, या, या फिर क्या बोलूँ कि क्वेश्चन में जो स्पेशल वर्ड्स यूज़ किया गया है वो वर्ड्स अगर आपके दिमाग में है ना, जब आप पैसेज पढ़ोगे वो सारे, वो सारे क्वेश्चन, वो जो वर्ड है क्वेश्चन में जो वर्ड है ना, वो पैसेज में आपका आँख ना उधर जाके अटका जाएगा और उसमें से आप बहुत जल्दी जल्दी आंसर कर सकते हो। तो कॉम्प्रिहेंशन ऐसे ही करना पड़ेगा और हम प्रैक्टिस भी करेंगे, बहुत सारा कॉम्प्रिहेंशन प्रैक्टिस कर लेंगे, यूट्यूब में भी करेंगे, ऐप में भी करेंगे। ऐप में मैं आपको क्विजेस दे दिया करूँगी, पैसेज दे दिया करूँगी, उसके साथ साथ क्विजेस, उसका जो क्वेश्चन है उस क्विज फॉर्मेट में दे दूँगी और आप सॉल्व कर लेना, हो जाएगा प्रैक्टिस। यूनिट 4 कम्युनिकेशन बहुत इम्पॉर्टेंट है। To be a successful teacher और what ever you are doing, उसके लिए कम्युनिकेशन, गुड कम्युनिकेशन होना ज़रूरी है। तो कम्युनिकेशन के सब कुछ जानेंगे हम यहाँ से, इसका मीनिंग क्या है, टाइप्स क्या होते हैं। तो कम्युनिकेशन बहुत सारे होते हैं। क्लासरूम में जैसे कम्युनिकेशन होता है और जब आप अपनी फ्रेंड से बात कर रहे हो, ये कम्युनिकेशन अलग-अलग होता है। तो इसका डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स है। उसके साथ इसका characteristics, characteristics, effective communication. Effective communication कैसे होता है, वर्बल होता है, नॉन वर्बल होता है। वर्बल कम्युनिकेशन कौन सा होता है? वर्बल कम्युनिकेशन जैसे मैं आपको पढ़ा रही हूँ, मैं आपको पढ़ा रही हूँ, मतलब मैं बोल रही हूँ आपको, तो वर्बल कम्युनिकेशन ओरल भी होता है, या फिर मैंने देखो यहाँ पर लिख के रखा है, अपना पीपीटी बना के रखा है, तो इसमें रिटर्न भी हो रहा है, तो कम्युनिकेशन वर्बल ओरल भी होता है और रिटर्न भी होता है, जो वर्बल कम्युनिकेशन के अंडर में आते हैं। उसके साथ नॉन वर्बल कम्युनिकेशन वो क्या है? आप जैसे ऑफिस गए और देख रहे हो, आपकी जाके देख रहे हो कि आपकी बॉस आपको एकदम गुस्से वाली नज़र से देख रही है, तभी आपको पता चल गया चलो आज तो बरसने वाले हैं सर हम पे। तो क्या उनको देख के उनकी बॉडी लैंग्वेज से उन जैसे आपको देख रहे हैं उसको देख के तो आपको पता चल गया ना, तो कम्युनिकेशन तो हुआ, पर उन, आपने ना कुछ बोले ना उस उन्होंने कुछ बोले, रिटर्न भी कुछ नहीं दिया, पर आपको समझ में आ गए। तो उसी को हम बोलते हैं नॉन वर्बल कम्युनिकेशन। बहुत अच्छे से डिटेल में पढ़ेंगे इसको। उसके बाद होता है इंटरकल्चरल कम्युनिकेशन, ये भी इम्पॉर्टेंट है। का अगर आप बंगाल का हो, अगर झारखंड चले जाए, चलो इधर भी तो तभी थोड़ा भी सिमिलैरिटीज़ मिल जाएगा। अगर बंगाल का हो और राजस्थान चले जाओ, कल्चरल तो डिफरेंसेस होगा ना, तब मतलब आप एक बोलोगे वो लोग एक समझेंगे, आप वो लोग एक बोलेंगे आप एक समझोगे। तो कल्चरल कम्युनिकेशन भी हमको सीखना है, ग्रुप कम्युनिकेशन भी सीखना है। जैसे क्लास में टीचर क्लासरूम में स्टूडेंट के साथ बात कर रहे हैं, मतलब क्या एक ग्रुप में कम्युनिकेशन हो रहे हैं ना, टीचर कुछ बोल रहे हैं, स्टूडेंट कुछ बोल रहे हैं, ग्रुप में कम्युनिकेशन हो रहे हैं। उसको क्लासरूम कम्युनिकेशन पढ़ना है। बैरियर्स टू इफेक्टिव कम्युनिकेशन, सोचो तो आप तो चाहते हो जाके हम ये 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 चीज़ एक्सप्लेन करें अपने बॉस को या फिर अपना गाइड को, अपना प्रोफेसर को, बीच में ऐसा ऐसा कुछ हो जाता है कि आप बोल ही नहीं पाते हो, आप उनको समझा ही नहीं पाते हो, कभी कभी वो समझना नहीं चाहते। अगर फ़ोन करके बोल रहे हो तो फ़ोन में अगर नेटवर्क चले जाए, ये तो बैरियर हो गया ना। वो समझना ही नहीं चाहते, आपके बॉस कुछ आपके बात समझना ही नहीं चाहते, क्योंकि उनको लगता है आपको कुछ आता ही नहीं है। तो ये भी तो एक बैरियर है ना, उनका तो साइकोलॉजिकल बैरियर हो गया ना। तो इनको भी पढ़ेंगे, अच्छे से पढ़ेंगे। उसके बाद mass media and society, mass media उनका इम्पैक्ट हमारे सोसाइटी में, या फिर मास मीडिया को ही अगर इंडिविजुअली ले लो वो भी पढ़ लेंगे। इसके बाद है unit five mathematical reasoning and aptitude. इसको लेके बहुत सारे लोग बहुत टेंशन में रहते हैं, पर टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। कुछ दस पंद्रह ट्रिक्स मैं आपको सिखा दूंगी, कुछ फॉर्मूला है उसी को प्रैक्टिस करते रहेंगे हम लोग और अच्छे से सीख जाएंगे। जैसे नंबर सीरीज़ है, लेटर सीरीज़ है, कोड एंड रिलेशनशिप, ये सारे चीज़ बहुत इजी है। सिर्फ मैथ के नाम से डरना नहीं है कि हो जाएंगे, बहुत अच्छे से हो जाएंगे। और जैसे मैथमेटिकल एप्टीट्यूड है, जहाँ पर आपको मैथ्स करना है, प्योर मैथ होता है, जहाँ पर फ्रैक्शन होता है, टाइम एंड डिस्टेंस होता है, रेशियो, Proportion, percentage, profit and loss, interest and discounting averages, ये सारे चीज़ बहुत ही इजी है और मैथ के नाम से डरना नहीं है। हम एक दो एक दो करके हर रोज़ प्रैक्टिस करते रहेंगे तो बहुत अच्छे से सॉल्व कर लेंगे इसको भी, है ना। कर लेंगे हम लोग, सब मिलके कर लेंगे। मतलब हमारे नेट जेआरएफ के बीच में किसी को आने नहीं देंगे, हम सब कर लेंगे। चलो अभी क्या पढ़ेंगे, लॉजिकल रीजनिंग पढ़ेंगे। लॉजिकल रीजनिंग में क्या है, देखो इसमें ना डर किस चीज़ में लगता है, इसका जो टर्म्स होता है इसी चीज़ को लेकर थोड़ा डर लगता है, पर ज़रूरत नहीं है डरना, क्योंकि हम लोग प्रैक्टिस करेंगे, बहुत सारे पी वाई क्यू ये सब कुछ प्रैक्टिस कर लेंगे तो सब कुछ हमको यूं ही आ जाएगा। तो हमारे हाथ में तो वैसे भी छः महीने समय है, हम जनवरी से स्टार्ट कर रहे हैं, जून में हमारा एग्ज़ाम है, तो छः महीने से अगर ये सारे चीज़ को हर रोज़ प्रैक्टिस करेंगे थोड़ा थोड़ा करके तो आ ही जाएगा ना, तो टेंशन मत लो। इसको लेकर लोगों का थोड़ा थोड़ा मतलब मिसकंसेप्शन है कि बहुत कठिन है, बिल्कुल नहीं है, एकदम अच्छा है, सही है। तो देखो क्या क्या है इसमें वो पहले जान लेते हैं। Argument forms, structure of categorical proposition. Categorical proposition का एक स्ट्रक्चर होता है जो मैं बहुत अच्छे से आपको सिखा दूंगी। Moods and figures, formal and informal fallacies. Fallacies बहुत इंपॉर्टेंट है, अभी से मार्क करो कि आपको फैलेसीज से क्वेश्चन आने वाले हैं। Use of language, connotation, denotation of terms, classical square of opposition. Square of opposition देखा है, ऐसा कुछ एक बना होता है ए ई आई ओ, इन इन सब का बीच में एक रिश्ता होता है, सुना है ना आप लोगों ने? इनको बहुत अच्छे से पढ़ेंगे। चलो जितना क्लास आगे बढ़ते जाएंगे ना, यही सारे चीज़ तो हम लोग हर रोज़ पढ़ते रहेंगे और एकदम पूरा सब याद कर लेंगे, सब पता हो जाएगा हम लोगों को, कर लेंगे सब हम मिलके। इवैल्यूएशन, उसके बाद क्या है, evaluation and distinguishing deductive and inductive reasoning and analogies. ये एनालॉजीज से क्वेश्चन आ जाता है, आपको पता है, कुछ आ, मतलब कुछ लाइंस दे दिया जाता है तो आपको बोलना पड़ता है कि यहाँ पे ये कौन ए, कौन से टाइप का सेंटेंस है, एनालॉजिकल है या कुछ और है, डिस्क्रिप्टिव है, ये सब कुछ क्वेश्चन आता है। उसके बाद वेन डायग्राम है। वेन डायग्राम में क्या होता है कि आपको वैलिडिटी प्रूव करना है, आ, कुछ सेंटेंसेस दिया जाएगा या फिर प्रोपोजिशन दिया जाएगा, उसका वैलिडिटी आपको प्रूव करना है। जैसे देखो अगर ऐसा बोला जाएगा कि तीन तीन चीज़ दिया जाएगा, ऐसे ह्यूमंस, ह्यूमंस और मैं दिया मेन एंड वुमेन, अगर ऐसा दिया गया है तो आपका वेन डायग्राम कैसे दिखेगा? अगर मैं ह्यूमंस ऐसे बना लूँ तो ह्यूमंस के अंदर ही तो मेन एंड वुमेन होने वाला है ना, तो ये मेन हो गया, एक वुमेन हो गया, मेन वुमेन, बस हो गया, ऐसे हो जाएगा वेन डायग्राम। इसको भी हम लोग बहुत अच्छे से पढ़ेंगे। उसके बाद इंडियन लॉजिक, ये बहुत इम्पॉर्टेंट है और बहुत, मतलब पहले इतना नहीं आता था इस चीज़ से, पर अभी इससे बहुत सारे क्वेश्चन आता है। और ना हम लोग इंडियन है ना, तो अगर हम अपना एंशियंट इंडिया को जाना, जानना चाहते हैं तो लॉजिकल रीज़न का, लॉजिकल रीजनिंग का ये वाला पार्ट ना बहुत इम्पोर्टेंट है हमारे लिए। मीन्स ऑफ नॉलेज, नॉलेज को कौन कैसे डिफाइन किया है ये वो हम इससे जान पाएंगे। उसके बाद प्रमाण, प्रत्यक्ष, अनुमान, उपमान, शब्द, अर्थपट्टी एंड अनुपलब्धि। सो, यहाँ पे अगर हम प्रमाणास में इधर ही जो एग्जाम्पल है, अगर इसी चीज़ को फॉलो करें तो हमको अभी पता चल जाएगा there are 6 प्रमाण्स इन इंडियन लॉजिक। उसमें से जो 4 है ना, उनको क्या बोल, बोला जाता है, वैलिड सोर्स ऑफ नॉलेज। जो क्या क्या है, प्रत्यक्ष, अनुमान, उपमान, अनुमान, उपमान, शब्द। This 4 are valid source of knowledge and there are 2, arthapatti and anupalabdhi, these are invalid source of knowledge. उसके बाद स्ट्रक्चर एंड काइंड्स ऑफ अनुमान, अनुमान में उन अनुमान के स्ट्रक्चर पढ़ेंगे और इनको बहुत अच्छे से जब डिस्कस करेंगे तब आपका एक बहुत अच्छा और बहुत फेमस टर्म आपके सामने आएगा जो है फोन, प्रतिजना। नहीं नहीं अभी नहीं बोलेंगे इसको, बाद में ही हम बहुत अच्छे से डिस्कस करेंगे। उसके बाद आते हैं व्याप्ति एंड हेत्वाभास, फैलिसिस ऑफ इन्फरेंस। जैसे हम फैलिसी वेस्टर्न लॉजिक के जब पढ़ रहे थे तब हम बोले थे कि fallacies, formal and informal fallacies are बहुत बहुत इंपॉर्टेंट। वैसे ही जो हेत्वाभास है वो इंडियन जो लॉजिक है उसका फैलिसिस है। Let's see what we have next. Next is data interpretation. इसमें क्या है ना कि आपको सिंपल कुछ ग्राफ्स में या फिर एक टेबल में कुछ क्वेश्चन, एक टेबल दिया जाएगा, कुछ डेटा होगा, उस डेटा के ऊपर से आपको क्वेश्चन सॉल्व करना है। बस ये मैथ क्वेश्चन है जो प्रैक्टिस से आपका हो जाएगा। और मैं पहले भी बोला है आप लोगों को, मैथ से मत डरो क्योंकि बहुत इजी मैथ होता है इसमें। वो जो मैथमेटिकल रीजनिंग और डेटा इंटरप्रिटेशन में जो मैथ होता है ना, ये बहुत ईजी है, इतना डरने का ज़रूरत नहीं है, ये हो जाएगा, प्रैक्टिस से ही हो जाएगा। उसके बाद है इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी।
इसमें क्या है, जनरल एब्रीविएशन, कुछ एब्रीविएशन दिया जाएगा, उसका फुल फॉर्म पूछा जाएगा आपको। तो ये एब्रीविएशन तो आपको याद करना पड़ेगा, जो मैं आपको ऐप में दे दूँगी कोर्स के टाइम, क्लास के टाइम मैं आपको वो सारे एब्रीविएशन दे दूँगी। आप कभी-कभी जैसे हफ्ते में एक बार देख लिए, अगले हफ्ते फिर से एक बार देख लिए, क्योंकि बहुत सारे होते हैं ना, एक दो तो नहीं है ना। तो अगर, अगर आप मांगो तो हज़ार दिया जा सकता है ये जो एब्रीविएशन होता है। तो उसी को जो पी वाई क्यू में पी वाई क्यू में जो बहुत ज़्यादा रिपीटेड हुआ है, वही सारी चीज़ पे फोकस करके मैं आपको लिस्ट दे दूँगी कोर्स में, तो आप उसको पढ़ लेना और याद कर लेना। Basics of internet, intranet, email, audio video conferencing and digital initiative in higher education, ICT and governance. देखो ये आईसीटी ना, आईसीटी कनेक्टेड कहाँ कहाँ पे है? जब आप टीचिंग एप्टीट्यूड पढ़ रहे थे तब आया आपका ऑनलाइन टीचिंग, रिसर्च में आईसीटी आया, आया ना। उसके बाद फिर से यूनिट एट में आपका आईसीटी का बहुत अच्छे से जिक्र। तो आप जब पढ़ेंगे, जब नेट का सिलेबस आप देखने के बाद जब आप यूनिट वाइज इसको पढ़ते रहेंगे, तब एक चीज़ आपको पता लग जाएगा कि ये सारे यूनिट्स ना बहुत इंटरकनेक्टेड है। आपको पढ़ना भी ऐसे ही है, कनेक्ट कर करके पढ़ना है कि ये मेरा टीचिंग वाला पार्ट है, चलो इसको ऐसे ही पढ़ेंगे, ऐसे ये रिसर्च वाला पार्ट है। नहीं, आपको टीचिंग के साथ रिसर्च को, रिसर्च को आईसीटी में सबके साथ कनेक्ट करके पढ़ना है, तभी तो आपका एप्टीट्यूड दिखेगा ना कि आप सब चीज़ को कनेक्ट कर पा रहे हो। तो information and communication technology, ICT, ICT teaching and research दोनों के साथ ही कनेक्टेड है। इसके बाद हम देखेंगे यूनिट नाइन। ये बहुत वास्ट सिलेबस है और बहुत इम्पॉर्टेंट भी है, बहुत इम्पॉर्टेंट है। जैसे millennium development goal, sustainable development goal, जो पेपर टू, जिनका social work paper two है, जिन उनको ये तो वहाँ पर वहीं पे पढ़ना पड़ेगा, अभी यहाँ पे भी पढ़ना पड़ेगा। तो अगर एक जगह अच्छे से पढ़ लो तो दोनों का ही काम हो जाएगा। Humans and environment interaction, anthropogenic activities and their impacts on environment, ये भी पढ़ना है। एनवायरमेंटल इश्यूज, देखो अभी सबसे ज़्यादा सोचने वाली बात तो एनवायरनमेंट पोल्यूशन ही हो गया है ना, हर जगह। ओजोन लेयर डिप्लेशन से शुरू करके पोल्यूशन, पोल्यूशन हर दिन तो हम पोल्यूशन के बारे में पूछ मतलब सुनते हैं ना कि इतना पोल्यूशन हो गया कि मतलब सांस नहीं नहीं लिया जा रहा है, सुनते रहते हैं। तो वैसे ही वाटर पोल्यूशन होने से बहुत ज़्यादा बीमारी हो जाता है। सॉइल पोल्यूशन से क्या होता है, सॉइल पोल्यूशन से हर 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 प्राणी इसमें अफेक्टेड होता है। आपका सॉइल का फर्टिलाइजेशन कम हो जाता है, नॉइज़ पोल्यूशन मतलब सर दुखने लगता है, हार्ट अटैक भी आ जाता है कभी कभी। वेस्ट, जैसे वेस्ट होता है, वेस्ट तो अभी के दिन अगर आप किसी भी म्यूनिसिपैलिटी लोकेलिटी में अगर आप जा चले जाते हो किसी की शहर में, तो देखोगे वेस्ट को कहाँ रखे, ये बहुत बड़ा टेंशन होता है। कितना इतना वेस्ट होता है। वेस्ट भी कैसे कैसे होता है, सॉलिड वेस्ट होता है, लिक्विड वेस्ट होता है, बायोमेडिकल, हैजर्डियस एंड इलेक्ट्रॉनिक। और ये सारे वेस्ट को ना डिफरेंट डिफरेंट वे में इनको मतलब बर्बाद करना पड़ता है। ऐसा नहीं कि जैसे सॉलिड को जैसे आप लोग डिकम्पोज करोगे, लिक्विड को ऐसे नहीं, डिफरेंट डिफरेंट वे में इसको डिकम्पोज किया जा सकता है। उसके बाद आता है climate change and its socio economic and political dimension, impact on pollute impact of pollutants on human health. Human health में इनका क्या इम्पैक्ट है, पॉल्यूशन का ह्यूमन हेल्थ में बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट है। सोचो ना आप, जैसे वाटर पोल्यूशन हो तो कितने सारी बीमारियां हो जाते हैं, एयर पोल्यूशन से कितना ज़्यादा दिक्कत हो जाता है, साउंड पोल्यूशन जिसको हम नॉइज़ पोल्यूशन भी बोलते हैं उससे भी बीमारी हो जाता है। बहुत ज़्यादा अगर आ, मतलब माइक बज रहा होता है या फिर वो जो डीजे आते हैं, बाप रे कांपते लगते हैं धरती, उससे भी हार्ट अटैक हो जाएगा ऐसा लगता है हम लोगों का। तो इम्पैक्ट तो होता है ना, इसको हम डिटेल में पढ़ेंगे आगे जाके, क्योंकि ये तो सिर्फ हेडलाइंस है। तो ये ये सब के अंदर अंदर छोटे छोटे टॉपिक है, कहीं पर थोड़ा बड़ा टॉपिक है जो हमको पढ़ना है। Natural and energy resources, solar, wind, soil, hydro, geothermal, biomass, nuclear and forest. इससे क्वेश्चन आएगा, आ ही गए, मतलब ये हंड्रेड परसेंट टॉपिक में आता है कि इसमें से क्वेश्चन आएगा आपको। मतलब सोलर एनर्जी में इंडियन स्टेट को दिया जाएगा और आपको बोला जाएगा कि आप इसको क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में सजा दो कि कौन से स्टेट में ज़्यादा होता है, कौन से स्टेट में कम होता है। वैसे वर्ल्ड का भी होता है, वैसे इंडिया का, इंडिया या फिर और सारे कंट्रीज़ जो है उनका पोजीशन क्या है सोलर, विंड या फिर हाइड्रो, जियोथर्मल, बायोमास एनर्जी में, ये सारी चीज़ भी क्वेश्चन में आ जाता है। नेचुरल हैजर्ड्स एंड डिज़ास्टर, उसका मिटिगेशन जो स्ट्रैटेजीज होता है, ये सारी चीज़ को भी हमको पढ़ना है। मतलब नेचुरल हैजर्ड क्या होता है, कभी बाढ़ आ जाए या फिर अर्थक्वेक आ जाए तो उससे हम कैसे बचें, ये सारी चीज़ भी हमको पढ़ना है। और उसके साथ जो चीज़ आएगा इसमें से क्वेश्चन आएगा ही। जो एनवायरमेंटल एग्रीमेंट एंड प्रोटोकॉल्स है, एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट 1986 बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आएगा। National action national action plan on climate change, international agreement and efforts जैसे Montreal protocol, Rio summit, convention on biodiversity, Kyoto protocol, Paris agreement, international solar alliance, सब इंपॉर्टेंट है। तीन चार पाँच स्टार लगा के रखो इस यूनिट के साइड में, आएगा ही यहाँ से क्वेश्चन। नेक्स्ट क्या है हमारा last but not the least is unit ten, higher education system, institution of higher learning education in ancient India. आज जैसे हम लोग ऑनलाइन टीचिंग कर रहे हैं, घर में बैठ के पढ़ रहे हैं, पहले क्या ऐसा होता था? या फिर गुरुकुल में जाके गुरु पढ़ाते थे, बच्चे वहाँ पर घर आश्रम का काम करते थे, गुरु से सीखते थे। कैसे सीखते थे? मतलब लिखते थे या कंप्यूटर में टाइप करते थे या सिर्फ सुन सुन के सीखते थे। ये सारी चीज़ आपको इस यूनिट से, इस चैप्टर से पता चलेगा। Evaluation of higher learning and research in in post independence India. <clears throat> जैसे देखो एंशिएंट इंडिया में कुछ एक तरह था, जब उसके बाद जो ब्रिटिश हमारे कंट्रीज़ में आए या फिर सुल्तानी एरा या फिर उससे भी पहले जब <clears throat> मुग़ल एरा, इस सब में आ, आ, कैसे थे, ये सब कुछ भी हमको जानना है। उसके बाद जो पोस्ट इंडिपेंडेंस ब्रिटिश आए तब तो कुछ डेवलप्ड हुआ या फिर कुछ डेवलप्ड नहीं भी हुआ तो क्या था, उसके बाद जैसे इंडिपेंडेंस मिला उसके बाद क्या क्या चेंजेस आए हमारे एजुकेशन सिस्टम में, ये सब कुछ हम लोग पोस्ट इंडिपेंडेंस इंडिया में पढ़ने वाले हैं। जैसे कुछ commissions, for example Radhakrishnan commission, Mudaliar commission, Kothari commission. Kothari commission तो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। वैसे नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 1986 इस या फिर उससे भी आगे जो जो चीज़ आए सब कुछ ये यूनिट कवर करेगा आपका। Oriental, conventional, non conventional learning programmes in India, ये सब कुछ आपको पढ़ना है। Professional, technical, skill based education, value education, environmental education, सारे जो आपका एजुकेशन बेस्ड है सब कुछ इस यूनिट में पढ़ना पड़ेगा। तो आप एक चीज़ आप लोग जब पढ़ेंगे तब देख पाएंगे कि सब ये जो यूनिट टेन है ना, कहीं ना कहीं जाके यूनिट वन से भी मैच करता है, पूरा नहीं, कहीं ना कहीं जाके, कहीं ना कहीं जाके ये यूनिट वन और यूनिट टू से भी मैच करेगा। आप देख लेना, जब आप पढ़ेंगे तब आपको पता चलेगा। आईसीटी को भी क्यों छोड़े, आईसीटी से भी इसका मतलब आप कंपेयर कर पाएंगे, रिलेट कर पाएंगे, आप देख लेना।
उसके बाद जो चीज़ है इसमें पॉलिसीज, गवर्नेंस एंड एडमिनिस्ट्रेशन, इसमें जाके आपको हमारे प्रियम्बल, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का जो प्रियम्बल है, फंडामेंटल राइट, फंडामेंटल ड्यूटीज़, ये सारे चीज़ भी आपको यहीं पे जाके पढ़ना है। तो ये है हमारा टोटल सिलेबस पेपर वन का। बहुत बड़ा लग रहा है ना, पर टेंशन मत लो, अगर हर रोज़ पढ़ेंगे तो यूं ही ख़त्म कर देंगे। सो, आज से तो हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं, आज सिर्फ सिलेबस बताएं, इसे आगे जाके जितने भी क्लास होंगे इस सिलेबस के ऊपर के ऊपर बेस करके हम लोग थियोरेटिकल नॉलेज लेते रहेंगे। पहले थियोरेटिकल थियोरी का कंसेप्ट क्लियर कर लेंगे, उसके बाद हम लोग एमसीक्यूज प्रैक्टिस करेंगे, पीवाईक्यू मतलब प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस भी प्रैक्टिस करेंगे। हर रोज़ प्रैक्टिस करेंगे ना, छः महीना टाइम इनफ होता है। थोड़ा थोड़ा अगर टाइम आप देते रहोगे तो आई प्रॉमिस यू, आप जब कोई जिस दिन आप एग्ज़ाम देने जाएंगे तो आपको लगेगा क्वेश्चन देख के कि हाँ ये तो मैं जानती हूँ। पर ऐसा नहीं है कि अगर आप आज नहीं पढ़ रहे हो, अगर जून क्या जून में आपका एग्ज़ाम है तो मई में जाके अगर आपको लगेगा अच्छा एक महीना समय है मैं सब कुछ ख़त्म कर लूँगी, ये पॉसिबल नहीं है। हर रोज़ पढ़ना पड़ेगा क्योंकि सिलेबस ज़्यादा है, कठिन नहीं है पर ज़्यादा है, बहुत सारी चीज़ आपको कवर करना है। तो आज के लिए इतना ही, बहुत जल्दी नया क्लास लेके आपसे मिलूँगी, तब तक के लिए थैंक यू।